हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया को इसी तरीके से जारी रखते हैं। आज के सेशन में हम लोगों ने अभी तक जो देखा है, रिसेंटली बैंक निफ्टी ट्रेड कर रहा है पचास हज़ार साठ के आसपास, और अभी तक जो हम लोगों ने देखा वो एक डाउनवर्ड्स मोमेंटम के बाद प्राइस ने खुद को रिवर्स किया और हायर साइड मोमेंटम करके डे हाई ब्रेक करके हम लोग ट्रेड कर रहे हैं। और अभी एक संभावना है हम इस हाई को भी ब्रेक करेंगे और उसके बाद और ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी लगती है। अगर ये एक ट्रेंड लाइन आप इस तरीके से ड्रॉ कर लें, मैं आपको एक मेजर ब्रीफिंग दे रहा हूँ, इसके बाद हम लोग समझेंगे कि किन चीज़ों को हम पे काम करना। देखिए अभी अगर ये आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं कि कोई भी प्राइस अपने नियर बाई ट्रेंड लाइन आकर एक कंसोलिडेशन करता है तो वो ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी बनाता है। तो ये जो प्राइस है यहाँ पर नियर बाई ट्रेंड लाइन आकर एक कंसोलिडेशन कर रहा है, जब तक ये दोबारा से ये स्विंग लोज इसके सेफ रहते हैं, मतलब पचास हज़ार के ऊपर ये प्राइस सस्टेन करता रहे, और अगर ये हाई ब्रेक हो गए तो दोबारा से किसी तरीके का डायरेक्शनल हायर साइड मोमेंटम हमको देखने को मिलेगा। ठीक है। अच्छा, रेजिस्टेंस थ्योरी अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं सीखा है, ये जो पार्ट है ये ट्रेंड लाइन में रेजिस्टेंस थ्योरी का पार्ट है कि नियर बाई हाई कंसोलिडेशन, एक सेलर के प्राइस के पास का कंसोलिडेशन एक अच्छे बाइंग अपॉर्चुनिटीज की न्योता देता है सर। ठीक है, कभी भी अगर ये अभी तक आपने नहीं सीखा है तो आप जाकर चैनल को ओपन कीजिए और वन बाई वन एक एक सेशन को देखिए, वहाँ पर ये सारी चीज़ें डिस्कस की गई हैं। अगर आप ऐसे नहीं देख पाते हैं तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, मैं वहाँ पर एक वीडियो पिन करा दूंगा, उसको आप देख सकते हैं। या फिर रिसेंट मार्केट के साथ आप अभी सीखना चाहें रेजिस्टेंस थ्योरी को तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो मैं एक डेडिकेटेड अलग से सेशन कर दूंगा रेजिस्टेंस थ्योरी को लेकर। ठीक है, चलिए आज जिस कॉन्सेप्ट पे हम लोग बात करने वाले हैं वो होता है बायर्स एक्यूमुलेशन जोन, जहां से बाइंग उठ तो रही है लेकिन आप उसको पहचान नहीं पा रहे हैं। जैसे morning का फर्स्ट मोमेंटम ये जो ट्रैप कर कर आप लोगों को गया है, कई लोगों ने सुबह से morning से क्वेरी आया सर, इसी वजह से ये सेशन करने का और ज़रूरी हुआ कि morning में लोगों ने शॉर्ट की पोजीशन ले ली है और वो शॉर्ट्स के पोजीशन आप लोगों को कल हम लोग शाम को सेशन नहीं कर पाए, मैं थोड़ा व्यस्त था तो मैंने आपके लिए एक ओल्ड सेशन अपलोड किया था बॉलिंजर बैंड का। ठीक है, अगर हम लोग करते हैं तो इस चीज़ को डिस्कस करके जाते। आप लोग कहाँ गलती कर रहे हैं बताइए, जिस पर हम लोग लगातार चार से पाँच सेशन से डिस्कस कर रहे हैं। क्या डिस्कस कर रहे हैं? We have to believe at close price. हम पे किस पे, हम किस पे बिलीव करना होता है? क्लोज प्राइस पे। तो कल बाजार किस तरीके से क्लोज किया? चढ़कर बंद हुआ ना सर। तो आज का morning मोमेंटम कैसा होना चाहिए? पॉजिटिव होना चाहिए। प्राइस की ओपनिंग कैसी होनी चाहिए? पॉजिटिव होनी चाहिए। ठीक है, लेकिन प्राइस की ओपनिंग पॉजिटिव हुई क्या? हाँ, प्राइस ने गैप अप के साथ ओपन किया। ठीक है, प्राइस की ओपनिंग तो पॉजिटिव हुई, उसके बाद प्राइस का रिएक्शन डाउनवर्ड्स मोमेंटम। तो प्राइस का पहला मोमेंटम, morning के मोमेंटम फेक होते हैं मैक्सिमम टाइम, हम उन पे बिलीव नहीं करते अगर वो प्रीवियस डे की क्लोजिंग के फेवर में नहीं है। दूसरी बात, अगर प्राइस के आप हिस्टोरिकल डेटा को देखें, हिस्टोरिकल डेटा का मतलब टाइम फ्रेम पर हमको हायर टाइम फ्रेम पर शिफ्ट करना होगा और ये देखना होगा रिसेंटली हम किस टेरिटरी को ट्रेड कर रहे हैं। तो अगर आप गौर करें तो आपको एक बात बहुत क्लियर समझ आएगी कि हम एक कंसोलिडेशन पैरेलल रेंज को ट्रेड कर रहे हैं।
जब से ये डिमांड उठी है, डिमांड के बाद कोई रिट्रेसमेंट नहीं आया है और हम लोगों ने सिंगल स्विंग लो ब्रेक नहीं किए, सिंगल स्विंग लो ब्रेक नहीं किए और इस कंसोलिडेशन रेंज में इस पैरेलल रेंज के अंदर ट्रेड कर रहे हैं। मतलब कोई भी प्राइस अगर higher side near by resistance area पहुंचकर एक कंसोलिडेशन रेंज बनाए, जैसे अभी हम लोगों ने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था, उस ट्रेंड लाइन के पास एक कंसोलिडेशन रेंज बन रही थी, तो हम लोगों ने क्या समझा, ब्रेकआउट की पॉसिबिलिटी बन रही है, क्योंकि कोई भी कंसोलिडेशन एक बायर साइन होता है, ये खरीदारों की एक पहचान है, प्राइस का किसी रेंज में आकर ठहराओ, ठीक है। ये सेलर साइन नहीं है, सेलर साइन होता है एग्रेसिव, ये है सेलर साइन, प्राइस का तेजी से गिरना और प्राइस का एक जगह पर आकर काल्म बिहेवियर दिखाना, इस तरीके से कंसोलिडेशन रेंज बनाना, ये एक बायर जोन बनाता है। इसके बाद अगर ये लो ब्रेक हो भी जाए ना, प्राइस डाउनवर्ड्स मूवमेंट करेगा भी, वहां भी संभावना रहेगी प्राइस दोबारा लौट के इस, इस रेंज के अंदर आ जाए। अच्छा, अगर आप टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आपको एक बात पता लगेगा कि हमारे ट्रेडर्स के पास morning से ही अड़तालीस हज़ार के पुट हम लोगों ने शॉर्ट कर लिए, अड़तालीस दो सौ के पुट शॉर्ट कर लिए, अड़तालीस पाँच सौ शॉर्ट कर लिए, उनचास हज़ार के पुट शॉर्ट कर लिए। ये सारे पुट शॉर्ट करने का देखिए, जब आप पीई बाई करते हैं आपका मानना है कि बाजार में गिरावट होगी, लेकिन जब आप पीई सेल करते हैं तो आपका मानना है कि बाजार में गिरावट नहीं होगी, बस। अब अब ट्रेंड आएगा या नहीं आएगा वो तो सर हेजिंग का पार्ट है, उसको हम क्लासेस में डिस्कस करते हैं कैसे हम अपनी पोजीशंस को रोल ओवर करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जब ये प्राइस का डाउनवर्ड्स मोमेंटम morning में शुरुआत हुई तो एक बात क्लियर हो गई कि प्राइस का ये मोमेंटम फेक है। इस वजह से हम लोगों ने पहले ही morning में ही रिस्ट्रिक्ट किया, क्या डाउनवर्ड्स मोमेंटम नहीं होगा, तो हम लोगों ने नीचे से पुट शॉर्ट किए और उसका हम लोगों को रिजल्ट्स मिला। आपको पोजीशन का रिजल्ट आप डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम का लिंक है उसको ज्वाइन कीजिएगा, वहां पे दिख जाएगा कि हम लोगों ने अड़तालीस हज़ार, अड़तालीस दो सौ ये सारे स्ट्राइक प्राइस शॉर्ट करके बैठे हुए। अभी हम लोग पोजीशन को होल्ड कर रहे हैं, ठीक है। ये किस कारण से किया, अब हम लोग इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं। देखिए, बायर जोन कई तरीके के होते हैं। जैसे हम लोगों ने अभी एक आपको मैंने बताया कि एक कंसोलिडेशन रेंज, एक पैरेलल रेंज जो कि किसी नियर बाई रेजिस्टेंस प्राइस, जैसे हम लोग यहीं से पिछली बार गिरे थे, इसी रेंज से गिरावट हुई थी, अब इसी रेंज के पास आकर हम एक कंसोलिडेशन रेंज बना रहे हैं, इसी सेलर प्राइस के पास आकर। सेलर को ब्रेक नहीं कर रहे हैं, सेलर को ब्रेक करने से पहले एक अच्छी खरीदारी कर रहे हैं, ठीक है। ये एक बायर साइन हुआ सर, इसको हम खरीदारों की पहचान कहते हैं। जैसे अभी एक ये रेजिस्टेंस लाइन है, ट्रेंड लाइन जो अभी हम लोगों ने रिसेंटली ड्रॉ किया, ये ड्रॉ किया, ये ड्रॉ करने पे क्या पता लग रहा है कि हम इस रेजिस्टेंस एरिया के पास आकर कंसोलिडेट कर रहे हैं, इसको ब्रेक नहीं कर रहे हैं, इसी ट्रेंड लाइन के साथ गिर रहे हैं और इसको ब्रेक करने की कोशिश करेंगे, ऐसा अब प्राइस ये बता रहा है और ये लगभग लगभग तय लगता है, ठीक है। अगर ये प्राइस इस हाई को ब्रेक कर कर और इस रेंज के ऊपर ट्रेड करने लगा, मतलब पचास हज़ार एक सौ नवासी, पचास हज़ार दो सौ का राउंड फिगर, तो आप देखेंगे कि एक अच्छा ब्रेकआउट होगा। यहाँ से इतना मोमेंटम तो आसानी से मिल जाएगा, लेकिन जब पचास हज़ार दो सौ भी ब्रेक हो जाएगा तो एक बड़ा मोमेंटम मिलेगा, ठीक है। तो जो मेजर लेवल है वो पचास हज़ार दो सौ है। अब देखिए, जब भी प्राइस में इस तरीके के एक्यूमुलेशन रेंज, इस तरीके के नियर बाई ट्रेंड लाइन का कंसोलिडेशन रेंज, ये सारे एक्यूमुलेशन के तरीके हैं कि बायर्स जिस तरीके से खरीदारी करता है उनकी ये पहचान है। इसी तरीके से बायर्स का एक और एक्यूमुलेशन का बिहेवियर है जिसको आज हम लोग पहली बार समझेंगे, जिसको हम कहते हैं सपोर्ट को शिफ्ट करना, बाइंग एरिया को शिफ्ट करना, सपोर्ट को शिफ्ट करना हुआ। जैसे अगर कोई प्राइस सौ रुपए से गिरावट करके नब्बे रुपया आया और दोबारा वो सौ रुपए के पास पहुंचे तो दोबारा गिरे तो बानवे से ही लौट जाना चाहिए। तीसरी बार जब गिरे तो यहाँ से उसको तिरानवे या चौरानवे से ही लौट जाना चाहिए। लेकिन हर बार जब ये प्राइस अपने लो लगाकर लौट रहा है ना, हायर साइड मोमेंटम कर रहा है, सौ को ब्रेक नहीं कर रहा है सर। इसका मतलब है ये नब्बे की खरीदारी, बानवे की खरीदारी और तिरानवे की खरीदारी ये हुई तो हायर लेवल पर है, लेकिन ये हायर लेवल पे इतने स्ट्रॉन्ग खरीदार नहीं बैठ पा रहे हैं जो इस सेलर एरिया को ब्रेक कर सके। तो प्राइस ऐसे कंडीशन में क्या करता है पता है, अपने लास्ट बाइंग प्राइस से एक डिप लेता है, क्योंकि तीन सपोर्ट लगा लिए प्राइस ने। देखिए नब्बे पे की भी खरीदार बैठे हुए हैं, बानवे पे भी खरीदार बैठे हैं, चौरानवे पे भी खरीदार बैठे हैं। अब हम हाई ब्रेक नहीं कर पा रहे तो प्राइस एक डिप लेगा और लास्ट बाइंग जोन को एक बार ब्रेक करेगा और बहुत एग्रेसिवली ब्रेक करेगा। किस लिए? एक बड़ी खरीदारी उठाने के लिए। ये एक डिमांड एरिया है, ये नब्बे से लेकर चौरानवे तक पूरा डिमांड जोन है, कोई एक प्राइस डिमांड का नहीं है। लेकिन प्राइस क्या करता है, एक बड़ी खरीदारी उठाने के लिए, एक बड़ी बाइंग को ट्रिगर करने के लिए प्राइस एक एग्रेसिव सेलिंग बिहेवियर अपनाता है और इस लो को ब्रेक करने की कोशिश करता है। क्यों ऐसा हो रहा है पता है? क्योंकि जब जब हायर प्राइस से खरीदारी हो रही है तो इतनी बड़ी एक्यूमुलेशन नहीं हो पा रही कि सेलर ब्रेक कर दिया जाए। यहां भी हायर प्राइस से खरीदारी, इतना बड़ा एक्यूमुलेशन नहीं हो पा रहा है, सेलर ब्रेक कर दिया जाए। तो ऐसे कंडीशन में हमको यह पहचानना होता है कि इस चौरानवे के भाव के पास या इस बानवे के भाव के पास या इस नब्बे के भाव, यहां पे और गौर, गौर कीजिएगा, इन तीनों प्राइस में जिस भी सपोर्ट से सबसे एग्रेसिव बाइंग उठी होगी, मतलब जब प्राइस नब्बे से चलकर गया तो पचानवे तक चलकर गया, जब बानवे से चलकर गया तो भी पचानवे तक चलकर गया, तो नब्बे से पचानवे पांच रुपया चलकर गया ना, तो ये एग्रेसिव बाइंग एरिया हुआ। ठीक है, तो जो भी एग्रेसिव बाइंग एरिया होगा, ये प्राइस जब डिस्काउंट में आएगा तो उस बाइंग एरिया तक आएगा। अगर लास्ट बाइंग एरिया ही सबसे एग्रेसिव है तो यहीं से लौट जाएगा, अगर ये इतना एग्रेसिव नहीं तो सेकंड बाइंग एरिया के पास आता है, फिर थर्ड। इसीलिए जब तक तीनों सपोर्ट एरिया ब्रेक नहीं होते, जब एक सपोर्ट शिफ्टिंग, रेजिस्टेंस शिफ्टिंग कैसे होता है, सेलर अपना प्राइस नीचे की तरफ शॉर्ट कर रहा होता है। जैसे यहां पर ये जो प्राइस है आप देखिए, पहली बार सेल हुए हम लोग पचास दो सौ साठ से, फिर सेल हुए पचास हजार दो सौ बीस से, अब सेल हुए हैं पचास हजार एक सौ सत्तर से। तो ये सेलर क्या है, अपनी पोजीशन को शिफ्ट कर रहा है। अब बायर जाकर सिर्फ इसको ब्रेक करे, ये हूबहू ब्रेक होने की संभावना रखते हैं सर। ठीक है, यहां पे गौर कीजिए बाइंग एरिया कैसे शिफ्टिंग होता है। यहां पे प्राइस ने एक लो लगाया, लो लगाने के बाद अगली बार प्राइस यहीं से घूम गया। ये लो क्या था, उनचास हजार पांच सौ, अब ये लो क्या था, उनचास हजार छह सौ पचास।
इसके बाद ये लो क्या था सर? ये लो था उनचास हज़ार सात सौ इक्यानवे, उनचास हज़ार आठ सौ। तो यहाँ पर सपोर्ट की शिफ्टिंग है और यहाँ पर रेजिस्टेंस की शिफ्टिंग है। अब दोनों में कंपेयर कीजिएगा, एग्रेसिव शिफ्टिंग किसकी है, बहुत ध्यान से समझिए। इस इन डेप्थ प्राइस एक्शन एनालिसिस को बस समझ लीजिए, आपको समझ आ जाएगा कि प्राइस का प्रिडिक्शन कैसे होता है। और ये बहुत आसान काम है, बहुत मुश्किल काम नहीं है, बस प्राइस को समझना आना चाहिए। जिसका चार्ट रीडिंग बेहतर हो गया है, जो सेटअप्स को समझते हैं, बायर सेलर के प्राइस एक्शन को समझते हैं, और जो इस सीरीज को देखिए, एक वीडियो अपलोड होता है एक पैंतालीस पे दोपहर में, शाम का वीडियो अपलोड होता है साढ़े दस बजे रात का, ठीक है। कभी-कभी मैं चीज़ों को रिपीट करा, जैसे कल का सेशन हम लोगों ने बॉलिंजर बैंड का रिपीट किया, पहले का सेशन आप लोगों ने उसको दोहराया क्योंकि पहले सीख रखा है एक बार, तो चीज़ों को रिवाइज, रिवाइज करना बहुत ज़रूरी, ठीक है। जब मेरे पास समय नहीं रहता है तो मैं प्रीवियस वीडियोस को आपको अपलोड करके जिससे आपका रिवीजन हो जाए, और ये दोनों सेशन अगर आप फॉलो करेंगे तो आपका प्राइस एक्शन पे पकड़ बहुत अच्छा बनेगा, ये बात बहुत क्लियर है, ठीक है। तो वही चीज़ें अब मैं आगे लेकर जा रहा हूँ। अब चीज़ों को हम लोग इन डेप्थ एनालिसिस की तरफ ले जा रहे हैं। देखिए समझिए, प्राइस पचास हज़ार दो सौ पचास से शिफ्ट हुआ पचास हज़ार दो सौ बीस, तो बहुत बड़ी शिफ्टिंग तो नहीं है, तीस पॉइंट की शिफ्टिंग है। 250 से शिफ्ट हुआ 170, 50 पॉइंट की यहाँ भी शिफ्टिंग है सर। तो सेलर ने बहुत नीचे से प्राइस को शॉर्ट नहीं किया है, बायर्स ने जब अपना सपोर्ट एरिया शिफ्ट किया तो पचास उनचास हज़ार पाँच सौ तीस, अगली बार छह सौ छब्बीस, तो लगभग 100 पॉइंट शिफ्ट है। पहली बार जब सेलर ने शिफ्ट किया तो 30 पॉइंट, बायर ने शिफ्ट किया तो 100 पॉइंट। अगली बार जब बायर ने शिफ्ट किया तो ये 650 से 800, 150 पॉइंट, और सेलर ने शिफ्ट किया सर 50 पॉइंट। अच्छा, ये सेलर नहीं शिफ्ट कर रहा है, ध्यान दीजिए, ये बायर्स प्राइस को ट्रिगर करा रहे हैं। सेलर तो और नीचे से भी सेल कर सकता है, लेकिन यहाँ पर प्राइस गैप अप करके जब खुलता ही यहाँ पर है तो आप कीजिएगा क्या, जहाँ पर गैप अप मिलेगा वहीं से शॉर्ट कर पाइएगा, ठीक है। और बायर्स प्राइस को बहुत जल्दी उठा ले रहे हैं, मतलब गैप डाउन करने का बाजार को मौका नहीं दे रहे। तो ये बायर्स बिहेवियर है कि डाउन साइड से सपोर्ट शिफ्टिंग अच्छी हुई और सेलिंग साइड से रेजिस्टेंस शिफ्टिंग उतनी बेहतर नहीं हुई। तो अब हम इस चीज़ को गौर कर रहे हैं कि अगर प्राइस इस रेजिस्टेंस एरिया को कैसे भी ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दे तो यहाँ पे लॉन्ग की पोजीशंस बनेंगी। एक मोमेंटम मिल चुका है, दूसरा मोमेंटम अब तभी मिलेगा जब हाई ब्रेक होंगे। जब तक नहीं मिलेगा, जब तक हाई ब्रेक नहीं होंगे तब तक आप लॉन्ग की पोजीशन एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। देखिए एक बात बहुत ध्यान से प्राइस एक्शन में ध्यान रखिए, हम किन भी लेवल्स पे बात कर रहे हो, हम वो ट्रेड करते हैं जो प्राइस में दिखता है, ना कि जो हम अज्यूम कर रहे हो। जैसे यहाँ पर हम लोग अज्यूम कर रहे हैं कि प्राइस ये ब्रेकआउट कर सकता है, बहुत ध्यान से इस चीज़ को गौर कीजिएगा, ये बहुत छोटी सी जानकारी है लेकिन ट्रेडर्स इसको मिस कर देते हैं। वो अजम्पशन को ट्रेड कर रहे होते हैं, रियलिटी को नहीं ट्रेड कर रहे होते हैं। यहीं पर आप गच्चा खा जाते हैं। यहाँ पर हम लोग अज्यूम कर रहे हैं कि प्राइस का ये ब्रेकआउट हो सकता है, लेकिन अभी हुआ तो नहीं है ना, तो ये एक अजम्पशन है। हमें क्या ट्रेड करना होता है, जो प्राइस कर रहा है। तो अभी प्राइस ब्रेकआउट नहीं कर रहा है, ब्रेकआउट की ट्रेंड लाइन के पास खड़ा है, तो हमको पेशेंस बिहेवियर चाहिए। आप खरीदारी करके आए हैं, आपने morning के सेलर को काटा है, आप अच्छा बायर है, लेकिन हम आपको ट्रेड तभी करेंगे सर जब आप इसके ऊपर की एक क्लोजिंग दे देंगे, फिर उस कैंडल का दो मिनट के टाइम फ्रेम पर हाई मार्क करके निकालेंगे।
तभी हम लॉन्ग करेंगे। बात क्लियर हुआ? मतलब हमको ट्रेड वो करना है जो हमको दिख रहा है। अब आपने अजम्पशन कर लिया कि प्राइस इसको ब्रेक करने जाएगा और अभी आप एंट्री करने लगिए, तो प्राइस आपका कितना भी असर ले सकता है, क्योंकि बायर्स ने अभी सिर्फ बाइंग की कोशिश की है, ब्रेकआउट कराया तो है नहीं। तो जो दिखता है वो ट्रेड करते हैं, जो अजम्पशन होता है वो कभी ट्रेड नहीं करते। इन दो बातों में हमेशा एक डिफरेंस रखिएगा एज ए ट्रेडर, ठीक है। अब देखिए तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे थे, सपोर्ट को शिफ्ट कर रहे थे। सपोर्ट को शिफ्ट करने में हमको एक बात और समझ आई कि बायर्स ने यहाँ पर एक एग्रेसिव बिहेवियर दिखाया, बहुत अच्छी डिमांड उठाई, लेकिन हम लोगों ने क्या किया सर, सेलर का प्राइस ब्रेक नहीं कर पाए। दोबारा इसी प्राइस के पास से बायर्स ने फिर अगले दिन, कल के सेशन की ही बात है, गैप अप कराया, लेकिन हम लोगों ने क्या किया, फिर सेलर के प्राइस को ब्रेक नहीं कर पाया। इसका मतलब हुआ बायर्स को एक एग्रेसिव बाइंग एरिया चाहिए था। एग्रेसिव बाइंग एरिया चाहने के लिए प्राइस ने क्या किया, यहाँ से एक morning का आज गैप अप किया, कल की प्राइस की क्लोजिंग कैसी थी, पॉजिटिव। पॉजिटिव क्लोजिंग के बाद हम लोगों ने गैप अप किया, सेलर्स ने सेल करने की कोशिश की, तो ये सेलर्स की सेलिंग नहीं है, ये प्राइस को बायर्स खुद डिमांड जोन में ला रहे हैं। और डिमांड जोन कहां पर है बताइए, ये एक रेंज है डिमांड जोन की। यहीं से हम लोगों ने एक बड़ा मोमेंटम दिया, यहाँ से हम लोगों ने एग्रेसिव गैप अप किया, इससे बड़ी डिमांड यहाँ पर नहीं है जितनी बड़ी डिमांड यहाँ पर है। तो प्राइस इसी रेंज के पास आकर रिवर्स किया। यहीं पर हम लोगों ने नीचे से डाउनवर्ड से पुट शॉर्ट करके बैठे। पुट शॉर्ट करने का मतलब क्या हुआ, तय है कि बाजार में गिरावट नहीं होगी। जब भी हम पुट सेल करते हैं तो हमारा मानना होता है बाजार में गिरावट नहीं होती। यहाँ पर गौर कीजिएगा, यहाँ ये नहीं कहा जा रहा है कि प्राइस में अप ट्रेंड आएगा, ये कहा जा रहा है कि प्राइस में गिरावट नहीं होगी। अगर हम कॉल सेल करते हैं तो हम कहते हैं प्राइस में अब ट्रेंड नहीं आएगा। यहाँ यहाँ भी गौर कीजिएगा, यहाँ ये नहीं कहा जा रहा है कि प्राइस गिर कर जाएगा, बस इतना कहा जा रहा है प्राइस में अब ट्रेंड नहीं आएगा। दोनों चीज़ों को हमेशा ही डिफ्रेंशिएट रखिएगा, ठीक है। बायर और सेलर का माइंडसेट, एक हेज ट्रेडर का माइंडसेट बहुत डिफरेंट होता है, बहुत अलग होता है। ऑप्शन बायर सेलर का अलग होगा और हेजिंग करने वाले का उससे अलग होगा। तो हम लोग हेजिंग करते हैं सर, ठीक है। हेजिंग की पोजीशंस कैसी होती हैं, आप डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन करके देख सकते हैं। अभी के लिए हमारे लिए क्या जरूरी है, प्राइस इस लो को ब्रेक करने से पहले पहले अगर इस हाई को ब्रेक करेगा तो आप हायर साइड मोमेंटम को ट्रेड करेंगे। जब तक प्राइस डे हाई और डे लो को कुछ भी ब्रेक नहीं करता तब तक ये कंसोलिडेशन मार्केट में है, क्योंकि विक्स साढ़े चार परसेंट डाउन है। हम तेरह के नीचे विक्स में ट्रेड कर रहे हैं, जिसका मतलब होता है कि बहुत लोअर कोई प्राइस में मोमेंटम की संभावना है। प्राइस में वॉलेटिलिटी खत्म हो गई है, मतलब मोमेंटम डेड हो गए हैं। इंट्राडे में बहुत मोमेंटम, अब आपने तीन चार सेशन से देखा होगा। इस चीज़ को हम लोगों ने कब प्रेडिक्ट किया था, जब इलेक्शन फेज की शुरुआत हुई थी, तब हम लोगों ने बताया था कि पाँच छः जून के बाद प्राइस में एक बड़ा कंसोलिडेशन फेज देखने को मिलेगा, जिसको हम लगातार इस तरीके से देख रहे हैं और हम लोग हाईली प्रॉफिटेबल होते हैं। अब एक बात बताइए, इस रेंज में बायर क्या कमाएगा सर? ऑप्शन बायर की क्या कमाई है? कोई कमाई नहीं। कमाई किसकी है? जो सेलिंग जानता है, जो हेजिंग को जानता है, जो स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन जानता है। हमारे ट्रेडर्स यही काम करते हैं, प्राइस एक रेंज में है और हम लोग डेली प्रॉफिटेबिलिटी लेकर आते हैं।
आप तो डेली रिजल्ट्स देखते हैं ना, जो लोग टेलीग्राम के चैनल को चैनल को ज्वाइन किए, सभी लोग डेली रिजल्ट्स देखते हैं। हम लोग जो पोजीशन ट्रेड करते हैं उसको आपको अपडेट देते हैं, तो आप उसको देखते हैं, उसको एनालाइज किया कीजिए, तो आपको पता लगेगा कि कल हम कौन सा पोजीशन लेकर गए थे, आज हम लोगों ने कौन सा पोजीशन लिया है। तो इससे आपको पता लगता है कि बिना मार्केट में मोमेंटम डेड होने के बावजूद प्रॉफिटेबिलिटी लाई जा सकती है, बस पोजीशन को बनाने का तरीका पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए इस आज के लिए पर्याप्त है। इस पूरे सेशन में कोई भी डाउट रह गया हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अगले सेशन में मैं आपके कमेंट्स को ज़रूर मेंशन करूंगा। धन्यवाद।